पॉनर मेजिक 6 RSI R PORS EDITION जो हाल ही में लौंच हुआ फ्लेक्सिट फोन है सुपर बिंड डिजाइन, फ्लेक्सिट स्पेक्स, फ्लेक्सिट केमरा टैक एंड बेनीबोर दोस्तों आज मैं Honor Magic 6 RSR Porsche Edition का unboxing को फॉर्ष इंप्रेशन बताने वाला हूँ मेरा नाम मिलन है और आप देख रहे है कि स्टेट और लेडिस फोन के unboxing और in-depth review सबसे पहले देखने के लिए हमारी tech team को चोइन कर लिजे तो चलिए सबसे पहले unboxing से ही सुरू कर लेते हैं आप box के ओपर देख सकते हैं Porsche design mention किया है और ये phone एक ही variant में आता है 24GB RAM and 1TB storage यानि ये world का one of the highest hardware वाला phone के सकते हैं वैसे इस phone की price भी highest ही है box के plastic को remove कर लेते हैं और ये है main box box के lead को open कर लेते हैं तो सबसे पहले phone ही देखने को मिल जाता है फोन के plastic को remove कर लेते हैं फोन यहाँ पर अगेट gray color में मिल जाता है और ये color owner magic V2 RSR post 4 level phone में भी देखने को मिला था जिसका मैंने already unboxing और review video upload कर दिया है link नीचे description में मिल जाएगी फोन की design leaks से काफी different देखने को मिल जाती है फोन के बेक में protection भी tough मिल जाता है बेक में owner king kong rhinoceros glass का use हुआ है जो 10 times scratch and fall resistance मिल जाता है बाकी camera module hexagonal shape में मिलेगा module के right में camera specs mention किये है और phone का बेक middle area से raised मिल जाता है जो इस phone को sporty look देता है और इस raised area में owner का branding और post design mention किया है लेकिन इस raised design का एक disadvantage भी है अगर आप gaming एंथ हो है तो यहाँ पे cooling clip का use नहीं कर पाएंगे आप owner V2 RSR Pores foldable phone के साथ इस phone की comparison भी देख सकते हैं color almost same मिल जाता है अब box में बाकी का content देखते हैं इस box में phone का premium protective case मिल जाता है और यह exact same color का है जो phone का color है case के back में plain leather pattern मिल जाती है और यहाँ पे भी owner और Pores design का branding मिल जाता है और center में stitches मिल जाते है जो इस case को premium look देते हैं बा और इस box में आपको 66 watt का car charger भी मिलता है जो एक advantage है फोन का front देखे तो cold screen मिल जाती है और इस phone में industry's first tandem dual stack OLED display मिल जाती है और यह इस phone का सबसे बड़ा unique feature है और इस OLED display के बारे में मैं detail review में बताने वाला हूँ तो detail review सबसे पहले देखने के लिए subscribe करके हमारी tech team को join कर लीजिए अब phone के बाकी के specs तो same ही मिल जाते है जो honor magic 6 ultimate में मिलते हैं जैसे की camera setup, hardware communication feature, charging tech, सब कुछ same ही मिल जाता है और कल मैंने already honor magic 6 ultimate का unboxing और review video upload कर दिया है अगर आपने अभी तक ये वीडियो भी नहीं देखा है तो उसकी link भी आपको नीचे description में मिल जाएगी जरूर से देख ले प्रोसेसर भी यहाँ पर सेमी snapdragon 8 Gen 3 मिल जाता है बस रेम में डिफरेंस देखने को मिल जाएगा ultimate edition में 16 GB की रेम मिलती है और पोर्स एडिसन में 24 GB की रेम मिल जाती है बाकि आप honor magic 6 pro के साथ भी design की comparison देख सकते हैं इस phone का भी मैंने detail review upload कर दिया है लेकिन दोस्तों honor magic 6 pro variant औ और इस ultimate और पोर्स वर्यांट में एक difference है जो ultimate और पोर्स वर्यांट है उसमें main camera H9800 मिल जाता है और लौफिक टेकनलोजी का भी यूजवा इस camera में तो camera यहाँ पर प्रो वर्यांट से बैतर मिलेगा और दोस्तों मैं केमेरा का डीटेल यवी जल्दी ही लेके आने वाला फोटो काफी अच्छी निकल के आती है जिसके बारे मैं डीटेल में बताने वाला हूँ तो प्राइस की बात करें तो जैसे की पहले बताया ओनर मेजिक सिक आरेसर पोर्स डिजाइन की प्राइस चाइना में 9999 चीनिवान से स्टार्ट होती जो इंडियन रुपीज में करें तो करें 1,15,320 तक होती है तो दोस्तो आप ओनर मेजिक से एक सारे सार पोर्स की डिजाइन कैसी लगी मुझा कमेंट सेक्षन में जरूर बताया है और दोस्तो लेटेस फोन के लेक्स लांच टेक न्यूज और अगला गीववर देखने के लिए मेरे ट्वीटर हैंडल को फ फोल्ञा है जरूर अख लेट हैंट